नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम कुंभ लगन के जातकों के लिए मई का महीना कैसे रहने वाला है उसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि शनि जो इस समय आपके ट्वेल्थ हाउस में संचार कर रहा है और आपके जो इनकम में जो बरकत नहीं लाने दे रहा है, जो पैसे घर में टिक नहीं रहा है, उसके बारे में आप क्या उपाय करें कि ताकि घर में आपकी बरकत वापस आ जाए। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो सबसे पहले हम कुंभ लगन के जातकों की धर्म गुण विशेषता के बारे में समझते हैं। आप इस तरह से कुंभ लगन वालों को समझिए कि आपने देखा होगा कि आपके घर में बच्चे हैं, वो अपने दोस्तों में जान छिड़क देंगे, बाहर वालों का हर काम करेंगे, उनकी हर बात सुनते हैं, लेकिन घर में अगर आप उनको किसी काम के लिए बोलोगे ना तो वो उसके लिए मना कर देंगे। तो ये कुंभ लगन के जातकों के बारे में होता है कि दोस्तों के लिए बाहर अपनी जान छिड़क देते हैं, पर घर में वो काम नहीं करेंगे किसी भी तरह से। अच्छा, दूसरा उसके बाद इसको आप ये समझिए कि ऐसे लोग बड़े इंडिपेंडेंट से विचारों के होंगे, जैसे एक जो हिप्पी कल्चर टाइप, मतलब कि जो पुराने ट्रेडिशंस हैं उसको ज़्यादा फॉलो नहीं करते हैं, उसके प्रति इनके मन में कहीं ना कहीं जो है ना विरोध की भावना रहती है। और आप इसको कुंभ के घड़े से समझिए, जो कुंभ का घड़ा है वो एक तरीके से कोख है, मतलब जहाँ पे सृजन होता है, बच्चे का जन्म होता है। और वैसे भी अमृत की जो उत्पत्ति हुई थी वो कुंभ जब मंथन हुआ था तो कुंभ घड़े के रूप में वहाँ से अमृत की प्राप्ति हुई थी। तो इसीलिए हम जब भी आप देखते हैं कि कोई भी हमारे जैसे नवरात्रे हैं या कोई भी शुभ कार्य करना होता है तो उसमें हम एक घड़े या कुंभ को स्थापित करते हैं, उसमें कलश जिसको कहा जाता है, वो इसीलिए कि जो भी हम कार्य करें वो उस दिनों में जो भी हम कार्य करें वो उसके अंदर, वो एक गर्भ के अंदर चला जाए और उसके बाद उसकी जो है जो भी हम रिजल्ट्स उसके हिसाब से चाहते हैं वो हम भी उस हिसाब से वो रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाए। तो कुंभ का एक महात्म ये है। इसीलिए कहा जाता है कि आप अपने घर के बाहर एक जो है वो जब भी किसी शुभ कार्य के लिए निकलते हैं तो घर के बाहर एक पानी का भरा हुआ लोटा रखें और उसमें पैसे डाल करके आप जो है वो बाहर निकले। और कुंभ जो लगन है या कुंभ जो आपकी राशि है, आप इसे समझिए कि ये जो कुंभ का युग आ रहा है, कुंभ का युग से मतलब है जो वायरलेस टेक्नोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, आपका सीटी स्कैन है, एक्सरे है, फोटोग्राफी है, जो भी ये राहु से रिलेटेड जितने भी प्रोफेशंस या बिजनेस है वो सब कुंभ के जो युग आ रहा है, आप देख लीजिए कितना चेंजेस आ गए हैं, पहले सोच भी नहीं सकते थे। इसीलिए जो ऐसे कुंभ लगन वाले व्यक्ति होते हैं वो अपने टाइम से अहेड जी रहे होते हैं। जैसे आप एलन मस्क की बात कीजिए, वो टेस्ला की बात है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या उससे भी एडवांस लेवल की वो बातें सोच रहे हैं, स्पेस की बात सोच रहे हैं। स्टीफन हॉकिंस की आप बात जानते हैं कि unification of time and space की वो बात कर रहे हैं, तो वो मतलब ऐसे कुंभ लगन वाले जो बच्चे होंगे या जो जातक होते हैं ना, वो अपने टाइम से अहेड ही चलते हैं। तो इनके दिमाग में ये चीज़ चलती है। कुंभ लगन वालों के जो सिक्स्थ हाउस में इनके माँ बाप से इनके संबंध अच्छे नहीं रहते हैं, भाई से भी इनकी कोई ना कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, क्योंकि वहां पर हाउस में मेष राशि है और वहां पर कालपुरुष कुंडली की मिथुन राशि होती है, तो वो बुध का और मंगल के आपस में बहुत घनिष्ठ शत्रुता है, तो इस वजह से इनके भाइयों से भी कई बार संबंध में थोड़ी सी दिक्कत रहती है।
और अपनी वाइफ के साथ भी जो है ना इनके संबंध जो है वो फ्रेंडली रिलेशनशिप सॉर्ट ऑफ नहीं होते हैं, कहीं ना कहीं उसमें कोई एक खटास ही रहती है, क्योंकि लगन का स्वामी शनि है, सेवेंथ हाउस का लॉर्ड आपका सूर्य है, तो कहीं ना कहीं वो एक मतभेद की स्थिति से उत्पन्न हुई रहती है, क्योंकि सूर्य और शनि में भी शत्रुता है पिता और पुत्र वाली। चलिए अब हम बात करते हैं कि मई के महीने में इनका क्या लेखा जोखा है और उनको क्या कुछ मिलने वाला है। तो सबसे पहले इनके लगन के स्वामी शनि की बात करते हैं। शनि इस समय आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से आपके ट्वेल्थ हाउस में गोचर कर रहा है, मकर साइन आपकी बृहस्पति की राशि है। तो इस समय व्यक्ति आपका जो खर्च है या आपकी जो भी वृत्ति होगी वो धर्म कर्म के प्रति, तीर्थ यात्राएं होगी, है ना, अनुष्ठान हो गया, रिलीजियस चीजों पर आप पैसा खर्च करेंगे इस समय, और आपको करना चाहिए पैसा, क्योंकि यहाँ पर आपके शनि जो है आपको मकान भी बना रहा है। आप अगर एक मकान है तो आपके दो मकान बन जाएंगे, आप इस चीज को नोट कीजिएगा। लेकिन आप ये ध्यान रखना है कि जब आप मकान बनाना शुरू करें तो उसको पूरा कंप्लीट करें, क्योंकि शनि आपको वो पैसे तभी लाता लाता रहेगा या आपकी आमदनी तब तक बढ़ती रहेगी जब आप उस मकान के काम को कंटिन्यूसली करते रहेंगे, क्योंकि शनि का कारक है। शनि ने वहाँ इनकम आपकी तभी बढ़ानी है जब आप अपने मकान के काम को पूरा करते रहें। ट्वेल्थ हाउस में गया है तो कहीं ना कहीं जो है ना आपके आमदनी में बरकत भी कम कर रहा है, क्योंकि इसको फोर्थ हाउस से राहु का एस्पेक्ट भी है, तो घर में पैसा नहीं टिक रहा है, आता है पैसा और चला जाता है। तो उसका उपाय मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा कि आप कैसे उस पैसे को टिकाएं। उसके बाद इसका जो शनि का थर्ड एस्पेक्ट है वो आपके सेकंड हाउस में पड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं आप जो है अपनी वाणी पे संयम रखिएगा। घर परिवार कुटुंब की जिम्मेवारी आपके सिर पर बहुत ज़्यादा इस समय देखने को मिल रही है। लगन का स्वामी होकर के ट्वेल्थ में गया है तो कहीं ना कहीं आप अपने ऊपर भी ध्यान कम दे रहे हैं ना, तो अपने पे भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि किस तरह से आपने कार्य करना है। और उसके बाद जो इसका सेवंथ एस्पेक्ट आपके सिक्स्थ हाउस में पड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये वहां पर वैसे भी चंद्रमा की राशि है, तो आपके जो है ना गुप्त शत्रु आपके पैदा हो रखे हैं। इस समय आपके गुप्त शत्रुओं का आपको सामना करना पड़ेगा जब तक ये शनि का ट्रांजिट यहाँ पर है। शत्रु आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकेंगे, लेकिन वो आपको एक इमोशनल, आपको ना एक मेंटल टेंशन दे रहे हैं, पीठ के पीछे आपकी निंदा चुगली इस तरह की वो बातें वहां देखने को मिल रही है। ननिहाल पक्ष में मामा से भी आपके जो संबंध है वो कुछ अच्छे नहीं रहेंगे, उनकी तरफ से कोई ना कोई आपको टेंशन मिलेगी। अच्छा, जो इसका टेंथ एस्पेक्ट है वो आपके भाग्य स्थान में तुला राशि में पड़ रहा है, बहुत ही अच्छा है, भाग्य से रिलेटेड आपके सभी कार्य यहाँ सिद्ध होंगे। लेकिन यहाँ पर अगर आप धर्म कर्म के प्रति, मतलब आप चैरिटी में दान करें या कोई भी रिलीजन को फॉलो करते हैं, वहाँ आप जो है उन अपने गरीब लोगों को या किसी को उत्थान करते हैं पुअर लोगों का, तो वहाँ पर सैटर्न जो है आपको पैसे आपको और भाग्य की वृद्धि वहाँ कर देगा। तो शनि इस समय ये कह रहा है कि आपको जो है वो जो है वो चैरिटी करनी पड़ेगी, धर्म कर्म के प्रति जो है अपना व्यय करना पड़ेगा, तभी आपको धन का आगमन होने वाला है। अपने ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए, हेल्थ का इश्यूज है। अच्छा, यहाँ पर आप जॉब बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, क्योंकि एक तो आप जो कुंभ लगन के होते हैं वो आपकी वायु तत्व की राशि है और जल, इसमें जल का प्रभाव भी है, कुंभ क्योंकि जल का ही साइन है। तो यहाँ पर जो होता है इसमें इमेजिनेशन की पावर बहुत ज़्यादा है, इंट्यूटिवनेस की पावर बहुत ज़्यादा है। आपके पैर टिकते ही नहीं है एक जगह पर, एक प्रोफेशन आज किया फिर दूसरा चेंज कर देते हैं कि अब सोच रहा हूँ कि फोटोग्राफी कर लूँ, कल को सोचेंगे एस्ट्रोलॉजी कर लेता हूँ, परसों को सोचेंगे कि मैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर लेता हूँ। तो कुंभ लगन वालों को ये थोड़ा सा देखा जाता है। तो लेकिन नहीं, इस समय ये आपका समय बिल्कुल भी इस तरह से चेंजेस करने का नहीं है। आप जो है वो आपको लक्ष्य मिलने वाला है तो आप एक जगह फोकस रहिए, क्योंकि आप जब आपको लास्ट में मिलने वाला था तो वहां से आप उस चीज को छोड़ करके किसी दूसरी चीज को पकड़ने लग जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। शनि आपको यहाँ पर ये एक जगह स्टेबल होने के लिए कह रहा है, तो तभी आपको शनि इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। तो ये जिनको शनि की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, उनको ये रिजल्ट देखने को मिलेंगे। शनि इस समय जो है आपके चंद्रमा के नक्षत्र में संचार कर रहा है, आपका श्रवण नक्षत्र में, श्रवण नक्षत्र में चंद्रमा के नक्षत्र में ये संचार कर रहा है। तो कहीं ना कहीं जो है ना ये आपको माता की तरफ से कष्ट दिखा रहा है, माता को प्रॉब्लम्स है, आपको मेंटल टेंशन हो सकती है, है ना, डिप्रेशन की प्रॉब्लम्स यहाँ पे देख सकती है, और शत्रु आपके यहाँ बढ़ सकते हैं। और ये शत्रु आपको मेंटली रूप से परेशान करेंगे, है ना, फिजिकली आपके सामने वो खड़े नहीं हो सकते, सामने खड़े होंगे तो खत्म हो जाएंगे, लेकिन वो आपको थोड़ा मेंटल टेंशन दे रहे हैं। उसके बाद हम बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति की। तो बृहस्पति इस समय आपके लगन में ही बैठा हुआ है। वो आपका, आपका इनकम हाउस नाइन्थ हाउस का, आप इनकम हाउस आपके इलेवेंथ हाउस का स्वामी है और आपके धन स्थान जो कि सेकंड हाउस का स्वामी है और लगन में बैठा है। बहुत ही अच्छी पोजीशन है। आपकी जो आमदनी यहाँ से गुरु करवा रहा है, है ना। और ये एक चीज़ है कि आपसे नेगेटिव सोर्सेज से भी पैसा नहीं कमाएगा, ऐसे व्यक्ति कमा ही नहीं सकता, क्योंकि वहां पे आमदनी के हाउस में उसकी बृहस्पति की राशि बैठी हुई है, सेकंड हाउस में धन स्थान में बैठा हुआ है। तो आपकी पैतृक संपत्ति या जो भी आपकी चल या अचल संपत्ति है उसका जो है वो सेविंग यहाँ बृहस्पति करता हुआ दिखा रहा है। लगन में गया है तो आप अपने ऊपर भी खर्च करेंगे, मान सम्मान की प्राप्ति यहाँ आपको दिखला रहा है। हर तरह से मतलब आपकी पब्लिक इमेज बहुत सुधार रहा है। कहीं आप जाएंगे आप कोई ऐसी बात बोल देंगे तो लोगों को बहुत इंप्रेस कर जाएगी, तो आपको वहां से एक रिकॉग्निशन यहाँ से मिल सकती है। तो और इनकम के सोर्सेज आपके यहाँ जनरेट हो रहे हैं, लेकिन वही आपको इनकम, आपकी आमदनी तभी बढ़ेगी अगर आप उसको धार्मिक कार्यों पर व्यय करेंगे। तो ये इस तरह से कह रहा है। और बृहस्पति इस समय जो है वो आपका वृश्चिक नवांश में ट्रेवल कर रहा है। तो यहाँ पर जो वृश्चिक राशि होती है वो आपके टेंथ हाउस में आती है। तो आपको यहाँ से प्रोफेशन के हिसाब से बहुत ही अच्छा है, आपको रिकॉग्निशन यहाँ मिलेगी, गुण ज्ञान आप कोई अर्जित करना चाहते हैं वो आपको स्पिरिचुअल नॉलेज, ऑकल्ट का नॉलेज, हिडन नॉलेज है ना, रिसर्च से रिलेटेड जो व्यक्ति है उनको वहाँ पर कुछ ना कुछ आपको प्राप्त होगा। अच्छा, इसका एक एस्पेक्ट आपके फिफ्थ हाउस में है, तो कहीं ना कहीं जिसको प्रोजेनी की जो दंपति कोशिश कर रहे हैं तो वहां से ही होता हुआ नजर आ रहा है। शादी आपकी ये करवा देगा, सेवंथ हाउस का एस्पेक्ट इसका है। उसके बाद नाइन्थ हाउस भाग्य स्थान को ये देख रहा है। तो हर तरह से आपका तो बृहस्पति उत्थान कर रहा है, प्रोफेशन वाइज आपको राइज दे रहा है, बिजनेस वाइज आपको राइज दे रहा है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा समय है ये। स्टूडेंट्स अपनी नॉलेज को अगर आगे बढ़ाते हैं या कोई नया हायर एजुकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो हायर एजुकेशन ये आपकी करवा रहा है, आपकी जर्नी यहाँ से ये करवा रहा है, फॉरेन लैंड ये आपको ले जाएगा, या फॉरेन में जो सेटल है उनको रिकॉग्निशन यहाँ पे मिल रहा है, क्योंकि सेवन्थ हाउस पे इसका एस्पेक्ट है। तो विदेश से संबंधित जितने भी कार्य हैं जो लोग कर रहे हैं उनके लिए भी ये जुपिटर का ट्रांजिट बहुत अच्छा है, जिनको बृहस्पति की दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा चल रही होगी। उसके बाद हम जो इस कुंडली का सबसे योग कारक प्लेनेट है वो है आपका शुक्र, उसके बारे में बात कर लेते हैं। शुक्र की पोजीशन आपकी जन्म कुंडली में इस समय बहुत ही जबरदस्त हो रखी है। लक्ष्मी और विष्णु स्थान का कॉम्बिनेशन फोर्थ हाउस में बन रखा है। सुख समृद्धि हर तरह का आपको सुख चैन यहाँ पे दे रहा है। जुपिटर शुक्र को यहाँ पर दिग्बल भी प्राप्त है फोर्थ हाउस में जाकर। रति क्रियाओं से रिलेटेड आप जो है वो अगर इन्वॉल्व है वो आपको, और ब्यूटी से रिलेटेड जितने भी प्रोफेशंस हैं, आपकी इंटीरियर डेकोरेटर का बिजनेस है आपका, उसके बाद आपका फैशन डिजाइनिंग का है, कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज है, ब्यूटी पार्लर्स है, वीनस हर तरह से दे रहा है। अच्छा, आपकी चल संपत्ति मतलब जो मूवेबल प्रॉपर्टीज जैसे व्हीकल्स आपको ये परचेज करवा रहा है वीनस, है ना, और आपकी फ्रेंडशिप्स किसी भी ना से सुख, मतलब आपको हर तरह से ये सुख दे रहा है। फीमेल कंपेनियन आपको यहाँ बना रहा है। हालांकि थोड़ा मातृ माता को थोड़ा सा अरिष्ट दिखला रहा है, लेकिन मदर फादर में जो आपस में सामंजस्य स्थापित ही करेगा। लेकिन शुक्र की वजह से जो है वो आपको सारे अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पे मिलेंगे। एजुकेशन के लिए बहुत अच्छा है, फोर्थ हाउस एजुकेशन के लिए देखा जाता है। सेकंड फोर्थ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में ही बैठा हुआ है, तो ये कहीं ना कहीं जो है आपको अगर लैंड कोई आपने परचेज करनी है, है ना, इनकम से रिलेटेड कोई भी, जैसे आप कार्य करते हैं जिसमें पैसे का आदान प्रदान होना है, जैसे ब्याज लेकर के कोई पैसा देता है या लेता है, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। एजुकेशन के लिए मैंने आपको बता ही दिया कि शुक्र का ये ट्रांजिट बहुत ही अच्छा है। भाग्य स्थान का स्वामी जो है वो आपका फोर्थ हाउस में गया है, तो भाग्य में कहीं ना कहीं आपकी वृद्धि करेगा। तो ये शुक्र की जिनको दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतरदशा चल रही होगी उनके लिए बहुत अच्छा है। अच्छा, शुक्र जो है वो आपका इस जो महीने के स्टार्टिंग में कृतिका नक्षत्र में ट्रेवल कर रहा है, सूर्य का नक्षत्र है और सूर्य भी शुक्र के साथ ही बैठा हुआ है। तेरह तारीख को यहाँ पर ही आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं जिनका जो जो एक्सपोजर वर्ल्ड में, मतलब जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा दिखावा ज़्यादा है, जैसे कि आपके आप ये समझिए कि शाम को आप देखते हो कि शुक्र का बोलबाला हो जाता है, जैसे शाम होगी लाइटिंग लाइटिंग जल जाती है, दिन को आप देखेंगे तो उतना मज़ा नहीं आता। उस जगह रेस्टोरेंट में आप जाते हैं रात को तो लाइट्स जल जाती हैं, तो वो एक्सपोजर है, मतलब वीनस शाम को अपना एक्ट करना शुरू करता है और सूर्य के साथ वहाँ पर जो वो दिखावा शुरू कर देगा आपका, है ना, जो ब्यूटी पार्लर से रिलेटेड है, मतलब उस तरह की चीज़ों के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा वीनस का कॉम्बिनेशन। हालांकि ये स्पर्म्स काउंट में ना अंदर से जला देता है, तो स्पर्म्स काउंट थोड़ा सा उस दौरान लोगों के जिनकी ये दशा अंतर्दशा चल रही होगी थोड़ा सा देखने को मिल सकता है। उसके बाद आपका ये शुक्र जो है वो आपका रोहिणी नक्षत्र में चला जाएगा बाई बारह मई को, जो चंद्रमा का नक्षत्र है, जो कि आपका सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड है। तो कहीं ना कहीं ये आपको जो है ना गुप्त शत्रु आपके पैदा कर रहा है, है ना, आपको मेंटल टेंशन उनकी तरफ से देखने को मिल रही है, मामा के पक्ष से भी कोई ना कोई परेशानी आपको इस समय देखने को मिल सकती है।
उसके बाद हम बात करेंगे मंगल की। तो मंगल जो है वो आपका फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ है, आपका थर्ड हाउस का लॉर्ड है और आपका टेंथ हाउस का लॉर्ड है। तो जो ये आपका टेंथ हाउस का लॉर्ड की पोजीशन फिफ्थ हाउस में हो रखी है, तो ये कहीं ना कहीं आपके पूरे पुण्य का उदय होता हुआ दिखला रहा है कि जो पिछले पास्ट लाइफ में जो भी आपने कर्म किए होंगे उसकी फ्रूटिफिकेशंस मंगल यहाँ पर करवाएगा। लैंड से रिलेटेड कोई भी काम करना, आप जो भी करते हैं भू भूमि से रिलेटेड, उसके लिए बहुत ही अच्छा समय है, उनको बहुत ज़्यादा प्रोफेशन में राइज होगा। रियल इस्टेट बिजनेस करते हैं, लॉटरी सट्टा से कभी आपका कोई काम है, उसके लिए भी बहुत अच्छा है। मतलब आपके पास्ट लाइफ के सारे जो हैं वो सारे जो पुण्य है वो फलीभूत हो जाएंगे। थर्ड हाउस का लॉर्ड होकर के आपके फिफ्थ हाउस में गया है, तो कहीं ना कहीं ये आपको इनिशिएटिव्स लेने के लिए कह रहा है, क्योंकि पराक्रम भाव से पराक्रम भाव तो भावात भावम सिद्धांत भी है। तो यहाँ पर आपको अपने पराक्रम से ही हर कुछ जो भी गेन होगा वहां से ये बतला रहा है, मतलब एफर्ट्स यहाँ पे डालने पड़ेंगे। जॉब बिल्कुल भी चेंज मत करें, स्टेबिलिटी अपनी लाइफ में बना के रखें, क्योंकि कुंभ लगन वालों के लिए बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। अच्छा, यहाँ पर आपको क्या होगा, क्योंकि इस समय ये आर्द्रा नक्षत्र में ट्रेवल कर रहा है। आर्द्रा नक्षत्र राहु का नक्षत्र होता है, तो मंगल और राहु जो होता है वो एक्सपेंडिचर बढ़ा देता है, मतलब पैशनेट कर देता है आदमी को, उसके अंदर कंट्रोल नहीं हो पाता। राहु वैसे भी कंट्रोल नहीं करने देगा, मंगल में वैसे ही बहुत ज़्यादा पैशन है और एग्रेशन है, तो थोड़ा सा आप अपने एग्रेशन को चेक कीजिए। फिफ्थ हाउस से रिलेटेड अपने पार्टनर्स के साथ ज़्यादा झगड़े मत कीजिएगा, है ना। और आपकी लाइकिंग्स भी ये बताता है आपका फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ मंगल, तो कहीं ना कहीं जो मार्शल आर्ट से रिलेटेड है या एग्रेसिव जिसमें स्पोर्ट्स होता है, जिसमें रनिंग ज़्यादा इन्वॉल्व रहती है, है ना, वो वाला जो होगा वो वहाँ पर उन लोगों को मंगल बहुत ज़्यादा फायदा देगा। बॉक्सिंग होगी आपकी, है ना, क्रिकेट हो गया, फुटबॉल हो गया, तो यहाँ पे जो लोगों का ये है उनके लिए बहुत अच्छा ट्रांजिट है मंगल का। उसके बाद मंगल जो है वो आपका 16 मई को पुनर्वसु नक्षत्र में आ जाएगा। पुनर्वसु नक्षत्र आपका गुरु का नक्षत्र है, तो यहाँ पर आपसे कोई अगर व्यक्ति पहले बिछड़ करके चला गया है, जैसे आपका कोई लवर है या आपका कोई फ्रेंड है, तो वापस लौट करके आएगा, वो वापस आएगा और आपसे जो अपने कार्यों के लिए माफी मांगेगा कि मुझसे गलती हो गई है कुछ भी, क्योंकि उसने पुनर्वसु मीन्स रिपीटेशन होना है। और कोई अगर आपने लैंड की डील कर रखी थी तो वो व्यक्ति जैसे पहले आपके पास आकर के चला गया था कि मैं नहीं खरीद रहा है, तो वापस आएगा, वो आपको बोलेगा कि जी हाँ जी मैंने वही लैंड खरीदनी है, तो आप प्लीज़ मुझे बतलाइए। तो ये मंगल भी इस तरह से मतलब आपको रिपीटेशंस देगा, वापस वो चीज़ें करने को कहेगा। तो ये मंगल का ट्रांजिट भी बहुत अच्छा है, आपके पूरे पुण्य, पुण्य, पूरे पुण्यों का उदय होता हुआ दिखला रहा है, तो जिनको दशा रहेगी उनके लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद हम बात करते हैं बुध की। बुध भी आपके फोर्थ हाउस में बैठा हुआ, तो ये बुद्धि और आपका ज्ञान का कारक है और वाणी का कारक है। तो इस समय फोर्थ हाउस में, क्योंकि बुध हमारे एजुकेशन भी फोर्थ हाउस से देखी जाती है, तो एजुकेशन के लिए बहुत ही अच्छा समय है। मतलब आपके ये लिए आप जो भी जहाँ भी बुद्धि से रिलेटेड कोई भी कार्य करते हैं, ऑकल्ट का काम करते हैं, क्योंकि एट्थ हाउस का लॉर्ड भी है आपका, एट्थ हाउस का लॉर्ड फोर्थ में बैठा है, तो आपको हिडन नॉलेज से रिलेटेड कोई काम करना चाहते हैं वो आपका यहाँ सिद्ध होगा। वाक सिद्धि आपके यहाँ सिद्ध होगी, मतलब जो भी आप बोलेंगे वो बात आपकी सिद्ध हो जाएगी। पैतृक संपत्ति यहाँ आपको प्राप्त हो सकती है। फोर्थ हाउस में गया एट्थ का, ससुराल पक्ष से भी आपको यहाँ फायदा होता हुआ दिखला रहा है बुध। हालांकि यहाँ सिर्फ ये भूमि दोष का निर्माण कर रहा है, क्योंकि एट्थ का लॉर्ड फोर्थ में गया है, तो आदमी को जो मकान आप बनाओगे उसका सुख नहीं मिलेगा, वहां पे आपको सुख और चैन की थोड़ी सी ये कमी दिखला रहा है। अगर आपने मकान बनाया तो आपको छोड़ करके जैसे आप किराए के मकान पे रहने लग जाओगे, तो बुध यहाँ से आपको दिखा। अच्छा, आप ध्यान रखिएगा, कोई अगर लैंड की डीलिंग करते हैं तो अगर वो उसमें कहीं भी आपने कुछ नेगेटिविटी की होगी तो आपके घर परिवार में उसके दुष्परिणाम आपको देखने को मिल सकते हैं, तो थोड़ा सा उसका भी ध्यान रखिए। अगर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आप बेचते हैं तो उसमें भी कहीं आप देखिए आपको कोई धोखा ना हो जाए। बुध जो है वो आपकी कृत्तिका नक्षत्र सूर्य के नक्षत्र में ट्रैवल कर रहा है और उसके बाद ये तेरह तारीख को रोहिणी नक्षत्र चंद्रमा के नक्षत्र में ट्रैवल करेगा। तो जब तक ये सूर्य के नक्षत्र में बुध कर रहा है तो बुध आदित्य का ये निर्माण कर रहा है, स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा समय है। उसके बाद जब ये तेरह तारीख को चंद्रमा के नक्षत्र में करेगा तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा वो आपको एनिमीज जो है वो थोड़ा परेशान कर सकते हैं। तो जिनको बुध की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा होगा उनको ये से रिजल्ट देगा। उसके बाद हम राहु की बात करते हैं। राहु आपके फोर्थ हाउस में बैठा हुआ है, तो यहाँ पर मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती रहेगी, रिक्वेस्ट रहेगी कि गलती से भी आप इस दौरान जब तक ये राहु का ट्रांजिट यहाँ पर है, अपने घर की छत का कोई भी उसमें रेनोवेशन ना करें, ना उसको तोड़ फोड़ करें और ना ही अपने बाथरूम में कोई चेंजेस लाएं या उसका तोड़ फोड़ करें, क्योंकि राहु फिर वहां से जागृत हो जाएगा और फिर वो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ से ट्रबल दे सकता है। तो राहु का ये ट्रांजिट उस हिसाब से बहुत आपको कष्ट दे रहा है, माता की तरफ से भी अरिष्ट दे रहा है आपको, यहाँ पे आपकी कंफर्ट नहीं है, आपको सुख चैन नहीं दे रहा है। सब कुछ है आपके पास लेकिन वो उसका उपभोग करने का टाइम ही नहीं दे रहा है। तो राहु इसने आपका सुख चैन सब कुछ छीन रखा है। तो उसका मैं आपको उपाय वीडियो के अंत में बताऊंगा कि कैसे ये आपको पॉजिटिव रिजल्ट। तो की बात करेंगे, केतु आपके टेंथ हाउस में बैठा हुआ है, तो केतु कहीं ना कहीं आपको प्रोफेशन में डिससेटिस्फैक्शन या आपकी स्ट्रगल दे रहा है या वहां परेशानी क्रिएट कर रखा है। इनफैक्ट जिनका आपका कैंसर साइन में, कर्क राशि में और मीन राशि में या आपका वृश्चिक साइन में आपका शनि होगा, वहां कहीं ना कहीं उन व्यक्तियों को, मैं ये जन्म नेटल चार्ट की बात कर रहा हूं, उनको जॉब छोड़नी पड़ी होगी या जॉब में कुछ ना कुछ परिवर्तन उनके हुए होंगे। और अभी भी अगर आपका है तो ये आपको चेंजेस करवा सकता है। तो आप थोड़ा सा अपनी जॉब के प्रति थोड़ा ध्यान रखें, क्योंकि केतु आपको प्रोफेशन से रिलेटेड अच्छे रिजल्ट्स नहीं देने वाला है। सुख चैन की आपकी ये क्षीण कर रहा है, पिता को भी ये कष्ट दे रहा है। तो और उसके बाद ये ज्येष्ठा नक्षत्र में ट्रैवल कर रहा है, बुध का नक्षत्र है, तो वो हिडन नॉलेज हो गया आपका, है ना, ऑकल्ट से रिलेटेड आप कहीं ना कहीं पैसा वहाँ खर्च कर सकते हैं, वहाँ आपका वो पैसा खर्च होगा। मामा पक्ष से थोड़ी सी टेंशन ये करेगा, गुप्त शत्रु आपके केतु इस समय करवाएगा।
तो महा उपाय के रूप में जो है वो इस महीने जो है या आपका जब तक शनि वहाँ ट्रेवल कर रहा है, एक तो आप मकान का काम अगर शुरू करते हैं तो उसे कंटिन्यू कंटिन्यूस रखें, उसको बिल्कुल भी आपने छोड़ना नहीं है। और दूसरा, अगर घर में बरकत नहीं हो रही है तो आप सबसे पहले एक कार्य करें कि एक लाल रंग की थैली बना लें, उसमें सौंफ भर दें और वो सौंफ जो है वो लेकर के आप अपने बेडरूम में जो है वो उस पोटली को रख दें, तो वहां से आपके घर में बरकत आनी शुरू हो जाएगी। उसके अलावा जो है आप चांदी की डिब्बी में शहद भर लें, चांदी की डिब्बी में शहद भर करके उसे किसी बाहर वीरान जगह में दबा दें शाम के समय में, जब कोई आपको देखे ना, तो इस तरह से जो है वो आपको जो इसके राहु के नेगेटिव इंपैक्ट्स होंगे वो सारे भी दूर हो जाएंगे और सैटर्न के पॉजिटिव रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे। धर्म कर्म में अपने पैसे को खर्च कीजिए। तो ये था मई के महीने में कुंभ लगन के जातकों का लेखा जोखा। I hope you like the video. अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video.